कृष्ण जन्माष्टमी बड़ी धूमधाम से मना रहे हैं। मैं सभी देशवासियों को और कृष्ण भक्तों को जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं और ईश्वर से ये भी कामना करता हूं कि इन घमंडिया गठबंधन के नेताओं का अहंकार और घमंड थोड़ा कम कर दें, इनकी सोच में थोड़ा सुधार कर दें, थोड़ी सद्बुद्धि दे दें, क्योंकि इनका अहंकार और घमंड इनको इतने निचले स्तर के बयान देने पर मजबूर करता है कि वो सनातन धर्म को मिटाने की बात करते हैं, हिंदुओं को अपमानित करते हैं। लेकिन मैं याद करवाना चाहता हूं इन सभी घमंडिया गठबंधन के नेताओं को कि सोच को रखे मुगल आकर चले गए, अंग्रेज आकर चले गए, सनातन था, सनातन है, सनातन रहेगा। और श्रीमान RAHUL GHANDHI जी की नफरत की दुकान में जो नफरती सामान है वो एक घमंडिया गठबंधन के नेता बेच रहे हैं। एक के बाद दूसरा हिंदू समाज को, हिंदू धर्म को और सनातन धर्म को अपमानित करने का कार्य कर रहा है। ये देश कभी स्वीकार नहीं करेगा। लेकिन सवाल ये खड़ा होता है कि श्रीमान RAHUL GHANDHI कहां सो रहे हैं? जागिए राहुल जी, ये नफरत का बाजार जो आप फैला रहे हैं, देश से माफी मांगने का समय आया है। आप देश को बताइए, क्या इनके बयानों से आप सहमत हैं? क्या ये कानून का उल्लंघन नहीं? क्या ये संविधान का उल्लंघन नहीं? क्या संविधान की धज्जियां नहीं उड़ाई जा रही? क्या ये हेट स्पीच नहीं? अगर है तो क्या घमंडिया गठबंधन के नेताओं को देश से माफी नहीं मांगनी चाहिए? और कांग्रेस का हाथ इस नफरती नेताओं के साथ क्यों है? आपकी चुप्पी, आपका मौन ये दिखाता है कि राजनीति आपको ज्यादा प्यारी है और हिंदुओं का अपमान करने की लगातार प्रयास जारी है। लेकिन एक बात मैं स्पष्ट कर दूं, सनातन धर्म का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान।
सर एक इंग्लिश में आरजेडी के नेता भी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।